Hello and welcome back to another video. इस वीडियो में मैं बात करूंगा इंडिया से जापान जाने के लिए टूरिस्ट वीज़ा की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कितनी फ़ीस है, आप कैसे आप अप्लाई कर सकते हो और कितने दिन में वीज़ा आपको जनरली मिल जाएगा। तो रिसेंटली जापान के टूरिस्ट वीज़ा को लेके कुछ रूल्स चेंज हुए थे जो कि 1 अप्रैल 2024 से एप्लीकेबल हुए हैं। 1 अप्रैल 2024 से पहले अगर आप जापान जाते थे तो आपको स्टिकर वीज़ा मिलता था, लेकिन 1 अप्रैल 2024 के बाद से स्टिकर वीज़ा को ख़त्म करके evisa process start किया गया है। लेकिन evisa process भी कम्प्लीटली ऑनलाइन नहीं है, आपको सारा process ऑफलाइन ही करना पड़ता है। तो अभी आपको मेरी स्क्रीन पे जापान की ऑफिशियल वेबसाइट दिख रही होगी, embassy of Japan in India. इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और the Travelling Tales dot com पर भी मिल जाएगा। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है embassy of Japan in India. तो यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कैसे आप इंडिया से जापान जाने के लिए टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। तो इस वेबसाइट पे स्टार्टिंग में ही लिखा है कि अब जापान का जो वीज़ा है वो वीएफएस के थ्रू लगता है। तो यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है और इसमें लिखा है कि visa process generally takes five working days from the day of submission, लेकिन किसी किसी केस में ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, ठीक है। और यहाँ पे फ़ीस मेंशनड है, जो ऑफिशियल वीज़ा की फ़ीस है वो है पाँच सौ रुपये। इसमें आप सिंगल एंट्री वीज़ा या मल्टीपल एंट्री वीज़ा कोई भी लगवा सकते हो, दोनों की फ़ीस पाँच सौ रुपये है। ट्रांजिट वीज़ा अगर आपको चाहिए तो उसकी फ़ीस है पचास रुपये, लेकिन ये जापान की ऑफिशियल फ़ीस है। इसके अलावा वीएफएस की सर्विस फ़ीस भी एप्लीकेबल होगी। पाँच सौ रुपये तो आपको मिनिमम देना ही है और उसके बाद वीएफएस की जो भी सर्विस फ़ीस होगी पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, वो आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। तो अब चलते हैं वीएफएस की साइट पर। तो जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे आप वीएफएस ग्लोबल की ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाओगे। अब यहाँ पे आपको बहुत सारी ऑप्शंस दिखेंगी, apply for a visa, book an appointment, find a centre, premium services. तो काफ़ी सारी ऑप्शंस आपको दिखेगी। तो सबसे पहले क्लिक करते हैं अप्लाई फॉर अ वीज़ा के ऊपर। जैसे ही मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप गाइड दी हुई है। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपको कौन सा वीज़ा अप्लाई करना है और वीज़ा टाइप पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे जैसे ही आप जाओगे अपने स्टेट के अकॉर्डिंग आपको लिंक पे क्लिक करना होगा। अब जैसे मैं दिल्ली से वीज़ा लगवाना चाहता हूँ तो न्यू दिल्ली की एम्बेसी के अंडर अंडमान निकोबार, अरुणाचल प्रदेश, असम, चंडीगढ़, दिल्ली, हरियाणा, ये सारे स्टेट्स कवर होते हैं। तो मेरे को यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मेरे से पूछा जाएगा कि आपको किस टाइप का वीज़ा चाहिए, मतलब आप किस लिए जाना चाहते हो। तो मैं सेलेक्ट करूँगा टूरिज़्म वीज़ा। और टूरिज़्म वीज़ा के बारे में यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन आपको दिखेगी कि टूरिस्ट वीज़ा लगवाने के बाद आप 90 डेज़ के लिए जापान में स्टे कर सकते हो। वीज़ा की फ़ीस है पाँच सौ रुपये, चाहे आप सिंगल एंट्री वीज़ा अप्लाई करो चाहे आप मल्टीपल एंट्री वीज़ा अप्लाई करो। और पाँच सौ रुपये के अलावा आपको आठ सौ रुपये और देने पड़ेंगे जो कि वीएफएस का सर्विस चार्ज है। तो इसका मतलब आपको तेरह सौ रुपये टोटल लगेंगे जापान का evisa अप्लाई करने के लिए। बाकी यहाँ पे और चीज़ें लिखी हुई हैं, आप पढ़ सकते हो। उसके बाद चलते हैं थर्ड ऑप्शन पे जो कि है डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, कि मतलब आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए evisa अप्लाई करने के लिए।
तो यहाँ पे इन्होंने एक पीडीएफ की लिस्ट दी हुई है, आप यहाँ से भी डायरेक्टली इस लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज़ आप the travelling tales dot com पर जाके भी इस लिस्ट को देख सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है कि जितनी भी फ़ोटो कॉपीज़ आप करवाओगे वो ए फोर साइज़ के पेपर पे ही होनी चाहिए। तो इसको ओपन करते हैं। सबसे पहला है कि आपको एक वैलिड पासपोर्ट चाहिए जिसमें एटलीस्ट दो ब्लैंक पेजेस हों, और उसके बाद आपका जो पासपोर्ट का बायोडाटा पेज है उसका आपको फर्स्ट और लास्ट पेज की फ़ोटो कॉपी चाहिए। वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म वो आपको भरना होगा और साइन करना होगा, वो भी आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ सबमिट होगा। और एक फ़ोटोग्राफ सबमिट करनी होगी जो कि लास्ट छः महीने में ही खींची गई हो। बाकी डायमेंशंस वगैरह अभी इसमें मेंशन नहीं है, तो अगर आगे कहीं आएंगी तो मैं बताता हूँ। उसके अलावा कवर लेटर, कवर लेटर तभी चाहिए अगर कुछ स्पेशल एक्सप्लेनेशन नीडेड हो, अदरवाइज कवर लेटर रिक्वायर्ड नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको अपने फ़्लाइट या फिर क्रूज़ जैसे भी आप जापान जाना चाहते हो तो आपको उसकी रिटर्न टिकट्स शो करनी होंगी। तो इसका मतलब है कि जापान का वीज़ा अप्लाई करने से पहले आपको जापान की रिटर्न टिकट्स बुक करवानी पड़ेंगी। नेक्स्ट, जापान में आप जो भी आइटनरी फॉलो करोगे, जो भी आपके होटल की इन्फॉर्मेशन है, जहाँ पे जहाँ पे भी आप स्टे करोगे, तो वो सारी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको आइटनरी में मेंशन करनी है। उसके बाद है कि आपको अपनी latest income tax return submit करनी है। अगर आईटीआर आपके पास अवेलेबल नहीं है या आप सबमिट नहीं कर सकते तो आपको अपनी लास्ट छः महीने की बैंक स्टेटमेंट सबमिट करनी होगी। और अगर आप स्टूडेंट हो या डिपेंडेंट हो तो आपको अपने पेरेंट्स या फिर स्पाउस से एक कंसेंट लेटर चाहिए होगा। अपने पेरेंट्स या स्पाउस जो भी आपकी ट्रिप को स्पॉन्सर कर रहे हैं उनकी लेटेस्ट आईटीआर या फिर लास्ट छः महीने की बैंक स्टेटमेंट। तो जब भी आप वीज़ा की एप्लीकेशन सबमिट करने जाओगे तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल में भी चाहिए और इनकी फ़ोटो कॉपीज़ भी चाहिए होंगी, तो ये बात को ध्यान में रखना, ठीक है। उसके बाद चलते हैं फोर्थ पॉइंट पे, फ़ोटो स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे मेंशन्ड है, तो यहाँ से आप रेफ़र कर सकते हो कि आपको किस टाइप की फ़ोटो खिंचवानी पड़ेगी। छः महीने से पुरानी फ़ोटो नहीं होनी चाहिए, 45 बाई 35 mm साइज़ में ही फ़ोटो होनी चाहिए, फेस 70 टू 80 परसेंट तक विजिबल होना चाहिए, कलर्ड फ़ोटो होनी चाहिए प्लेन वाइट बैकग्राउंड के साथ। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट प्रोसेसिंग टाइम, तो प्रोसेसिंग टाइम में लिखा हुआ है कि मिनिमम पाँच वर्किंग डेज लगते हैं जापान का वीज़ा process होने में, लेकिन थोड़ा और टाइम भी लग सकता है, डिपेंड करता है केस टू केस। अब लास्ट है डाउनलोड फॉर्म। जैसे हमने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में देखा था कि आपको एक वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म भी साथ में सबमिट करना होगा, तो लास्ट वाले टैब में आपको वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। तो I suggest कि आप हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट को ही रेफ़र करो वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म के लिए, क्योंकि ये टाइम टू टाइम चेंज भी हो सकता है। तो वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म भी काफ़ी सिंपल है, इसका आपको प्रिंट आउट लेना है और अपना पासपोर्ट आपको अपने साथ में लेके बैठना पड़ेगा। जो भी आपके पासपोर्ट में डिटेल्स मेंशनड है एज it is आपको अपने वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म में फिल करनी है। यहाँ पे आपकी फ़ोटो लगेगी जो आप फ़ोटो खिंचवाओगे, देन आपको अपना सरनेम वो यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा, मिडल नेम अगर लिखा है तो वो मेंशन करना पड़ेगा, date of birth, place of birth, मतलब ये बेसिक डिटेल्स हैं जो आपको यहाँ पे मेंशन करनी पड़ेगी। उसके बाद नेशनैलिटी, अगर आप पहले किसी और कंट्री के सिटीजन थे तो वो आपको मेंशन करना होगा, ठीक है। पासपोर्ट टाइप कौन सा रहेगा, तो हमारे केस में ही रहेगा ordinary. Place of issue, date of issue, तो ये सारी डिटेल्स आपको अपने पासपोर्ट पे मिल जाएगी। Then purpose of visit, tourism, कितने दिन आप जापान में रहोगे, तो क्योंकि आप अपना ट्रिप पहले प्लान कर चुके होगे, टिकट्स भी बुक होगी, तो ये फॉर्म आप अपनी फ़्लाइट टिकट्स के अकॉर्डिंग भर सकते हो। किस पोर्ट से एंट्री करोगे, क्योंकि मल्टीपल एयरपोर्ट्स हो सकते हैं तो आपको यहाँ पे उस एयरपोर्ट का नाम फिल करना होगा। कौन सी एयरलाइन से आप आओगे, किस होटल में रहोगे, या फिर अपने फ्रेंड के पास रहोगे तो किसके पास रहोगे, उनका पूरा डिटेल्स, नाम, फ़ोन नंबर, एड्रेस। इससे पहले भी अगर आप जापान कभी जा चुके हो तो आपको वो डिटेल्स यहाँ पे मेंशन करनी पड़ेगी। फिर यहाँ पे आपको अपना करंट रेजिडेंशियल एड्रेस मेंशन करना पड़ेगा, जो कि आपके पासपोर्ट से डिफरेंट हो सकता है। आपको अपनी ऑक्यूपेशन मेंशन करनी पड़ेगी। अगर आप जॉब करते हो तो आपको अपने एम्प्लॉयर का एड्रेस भी यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। I guess ये सारी चीज़ें आपको उसी केस में मेंशन करनी है अगर आप किसी को जानते हो जापान में, या फिर अगर आपके पास कोई इन्विटेशन आया जापान घूमने के लिए, तो आपको उसी केस में डिटेल्स मेंशन करनी होंगी, ठीक है। उसके बाद कुछ डिक्लेरेशन है, have you ever been convicted, तो इनमें मोस्टली में नो आएगा क्योंकि ये सब क्रिमिनल एक्टिविटीज़ से रिलेटेड है। और अगर इनमें से किसी कोई भी ऑप्शन पे आपने येस टिक करा है तो आपको यहाँ पे उसकी डिटेल देनी होगी। देन सबसे लास्ट में आपको डेट मेंशन करनी होगी और अपने साइन करने होंगे। तो ध्यान रहे, इसका पहले आप प्रिंट आउट ले लेना, देन इसको फिल करना, और ये फॉर्म भी आपको अपनी वीज़ा एप्लीकेशन के साथ सबमिट करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप ये सारी चीज़ें अरेंज कर लेते हो, सारे डॉक्यूमेंट्स अरेंज कर लेते हो, वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेते हो, भर लेते हो, फोटो वहाँ पे चिपका देते हो, देन थर्ड स्टेप में बुक एंड अपॉइंटमेंट। यहाँ पे बुक एंड अपॉइंटमेंट लिखा है, लेकिन जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो वहाँ पे मेंशनड होगा कि आपको किसी भी तरीके की कोई भी अपॉइंटमेंट बुक नहीं करनी। तो यहाँ पे मेंशनड है कि अगर आप बेंगलोर वाले सेंटर में अप्लाई करना चाहते हो तभी आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी है। उसके अलावा for other visa application centres you do not need to book an appointment. मतलब अगर बेंगलोर के अलावा आप किसी और एप्लीकेशन सेंटर में जाना चाहते हो तो आपको कोई अपॉइंटमेंट बुक नहीं करनी, बस आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, attend the visa application centre, और आपको यहाँ पे देख लेना है कि आप कौन से स्टेट के वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर को विजिट कर सकते हो। जैसे मेरे केस में मैं न्यू दिल्ली वाले में जा सकता हूँ, तो यहाँ पे लिखा है कि मंडे टू फ्राइडे सुबह नौ से दोपहर के तीन बजे तक आप विजिट कर सकते हो। तो इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एड्रेस लिखा हुआ आ जाएगा कि मेरे को कहाँ पे विजिट करना है और कितनी फ़ीस है, आठ सौ रुपये जो मैंने स्टार्टिंग में बताया ही था। उसके अलावा opening hours Monday to Friday नौ से तीन बजे तक। process कंप्लीट होने के बाद अगर आपको पासपोर्ट खुद से कलेक्ट करना है तो मंडे टू फ्राइडे दस से पाँच बजे के बीच में आप अपना पासपोर्ट कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसका मतलब यही है कि आपको वीज़ा अप्लाई करने के लिए किसी तरीके की कोई अपॉइंटमेंट नहीं लेनी। तीन महीने पहले आप वीज़ा एप्लीकेशन का process स्टार्ट कर सकते हो। ऑल दो वीज़ा आपका पाँच दिन में आ जाता है, बट किसी किसी केस में ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। तो सेफर साइड दो से तीन महीने पहले आप अपनी वीज़ा एप्लीकेशन process को स्टार्ट कर दो। उसके बाद फोर्थ पॉइंट है पे योर फीस. तो फीस आपको वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर पे ही पे करनी है, कहीं पे आपको किसी भी तरीके की ऑनलाइन फ़ी पेमेंट नहीं करनी है। ध्यान रहे जापान का, जापान के evisa के लिए सारा process ऑफलाइन है। ऑनलाइन बस आपको वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना होगा, उसके अलावा सारा process ऑफलाइन है। एक बार आपका एप्लीकेशन सबमिट हो गया, उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन नंबर दे दिया जाएगा जिसकी हेल्प से आप ट्रैक कर सकते हो अपनी एप्लीकेशन को। उसके बाद सबसे लास्ट पॉइंट है कलेक्ट योर पासपोर्ट. तो आपके वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद उस पर कुछ डिसीजन होगा, या तो वो एक्सेप्ट होगा या रिजेक्ट होगा। तो दोनों में से किसी भी सिनेरियो में, क्योंकि आप अपना ओरिजिनल पासपोर्ट भी वहाँ पे सबमिट करोगे, तो आपको अपना पासपोर्ट या तो कलेक्ट करने जाना पड़ेगा या फिर आप कुरियर करवा सकते हो।
तो यही सारे पॉइंट्स हैं। बस ध्यान रहे कि कोई भी बस ध्यान रहे जापान के evisa का कोई भी process ऑनलाइन नहीं है, सारा process ऑफलाइन है। तो process काफ़ी सिंपल है, जापान का वीज़ा लगवाना काफ़ी सस्ता है, सिर्फ तेरह सौ रुपये में आप जापान का वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। और जितने भी ये लिंक्स हैं, जितने भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, पी डी एफ्स हैं, ये सब आपको the Travelling Tales dot com पर अवेलेबल हो जाएंगी। आप उस वेबसाइट को चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मेरे को Instagram पे भी डीएम कर सकते हो। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ।